आज एक ऐसा नाश्ता बनाते हैं जिसे बनाने में बहुत कम मेहनत है और ये 10 मिनट में बनके तैयार भी हो जाता है और आपको कुछ बाहर से नहीं लेना है, घर की सारी चीज़ें यूज़ होगी इसमें। और इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि आप इसे सुबह और शाम दोनों में खा सकते हो। तो आपको ले लेना है एक कप सूजी और एक कप दही लेकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स होने के बाद इसे रख देना है साइड में थोड़ी देर के लिए, सूजी अच्छे से फूल जाए। फिर ले लेना है एक बाउल, उसमें डाल देना है एक कप साबूदाना और थोड़ा सा गर्म पानी डालकर इसे भी हमें पाँच मिनट के लिए साइड रख देना है। फिर मैंने यहाँ पे आलू को अच्छे से छील लिया है और इसे कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करने के बाद आलू को अच्छे से धुल लेना है। धुलने के बाद इसमें डाल देना है हमें थोड़ा सा नमक। नमक से क्या होगा, थोड़ा सा स्वाद आ जाएगा आलू में और इसे भी रख देना है हमें साइड में। फिर यहाँ पे जो हमारी सूजी थी वो अच्छे से फूल गई है, तो फिर मैंने इसमें डाल दिया है प्याज, हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा, अजवाइन और थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि आलू में भी नमक था। तो और आलू का जितना भी पानी है ना उसे अच्छे से निकाल लेना है। आलू को डाल देना है सूजी में और यहाँ पर ना हमारे साबूदाने थे जो अच्छे से फूल गए हैं तो मैंने उसे अच्छे से सुखाकर इसमें डाल दिया है और ऊपर से डाल दिया है धनिया और मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद ये वाली चलनी आती है, उसमें डाल देना है थोड़ा सा ऑयल और इसे फैला लेना है और हाथ में भी ऑयल लगाकर आप इसे कोई भी शेप दे सकते हो। मैंने इसे गोल गोल बना करके चलनी पे रख दिया था। फिर कर लेना है पानी को गर्म और चलनी को उसके ऊपर रख देना है और पाँच मिनट के लिए इसे ढक देना है। पाँच मिनट के बाद ये अच्छे से फूल जाएगा और चाकू की हेल्प से इसे चेक कर लेना है ये अच्छे से पका है कि नहीं। और यहाँ पर हमारा सुबह के लिए नाश्ता बन के तैयार है। अभी बना लेते हैं शाम के लिए। तो हमें पैन पे डाल लेना है थोड़ा सा ऑयल, सरसों, लाल मिर्च डालना है, थोड़ा सा कड़ी पत्ता जो हम लोगों ने यहाँ पे सूजी का बनाया हुआ था उसे डालकर अलट पलट कर अच्छे से सेक लेना है। और यहाँ पर हमारा शाम के लिए भी नाश्ता बन के तैयार। तो आप भी बना के ट्राई करो, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आई हो तो like, share and subscribe. Bye bye, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.